हेलो दोस्तों, आज शेयर करने वाली हूँ मैं आपके साथ सिर्फ एक कच्चे आलू से बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी नाश्ता की रेसिपी। तो यहाँ पर मैंने एक से दो कच्चे आलू ले लिए थे। मैंने जो आलू लिया था वो बड़े साइज़ का था, आप चाहो तो दो मीडियम साइज़ के आलू भी ले सकते हो। तो इनको मैंने कद्दूकस कर लिया था, थोड़ा सा मोटा ही कद्दूकस करना है इसको। कद्दूकस करने के बाद इसको पानी में डाल के रख लिया था, इसे अच्छे से वॉश कर लिया है और इसको अब हम रेसिपी बनाने के लिए यूज करने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने बड़े साइज़ का एक कच्चा आलू लिया था, आप चाहो तो मीडियम साइज़ के दो आलू भी ले सकते हो। अब हम इसमें कुछ रेसिपी ऐड करने वाले हैं। तो थोड़ा सा मैंने यहाँ पे सबसे पहले डाला है हरा धनिया, फ्रेश हरा धनिया लिया था, बारीक चॉप कर लिया था। साथ ही इसके मैंने एक प्याज ली थी मीडियम साइज़ की, तो इसको भी बारीक चॉप करके मैंने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्ची ली है। आपके पास जो सब्जियाँ हों इस रेसिपी को हेल्दी बनाने के लिए आप यूज कर सकते हैं। एक शिमला मिर्ची ली थी, उसको बारीक चॉप कर लिया था। साथ ही मैंने एक गाजर ली थी, उसको मैंने आ, बिल्कुल कद, रफ कद्दूकस कर लिया था। उसके बाद यहाँ पर मैंने थोड़ा सा हरा धनिया लिया है, उसको भी ऐड कर दिया है। और यहाँ पर मैंने एक हरी मिर्ची ली थी, वो भी इसमें ऐड की थी, जो कि ज़्यादा स्पाइसी नहीं थी। सारी सब्जियों को ऐड करने के बाद आपको और भी सब्जियाँ इसमें ऐड करनी हो अपनी चॉइस के हिसाब से तो वो भी ऐड कर सकते हो। अब इसमें हम घर के कुछ बेसिक मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे थोड़ी सी अजवाइन ऐड की है, उसको मैंने हाथ से थोड़ा सा क्रश कर लिया था। उसके बाद इसमें ऐड की है, इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पर मैंने आधा चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर ऐड किया है, इसका भी टेस्ट और फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। उसके बाद यहाँ पर मैंने आधा चम्मच के करीब ही मैंने जीरा ऐड किया था और इसको भी इसमें ऐड कर दिया है जीरा, इसका भी टेस्ट अच्छा आता है। साथ ही नमक ऐड करेंगे तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार ही ऐड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर मैंने दो चम्मच के करीब मैं चावल का आटा यूज कर रही हूँ। अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो इसकी जगह आप सूजी भी ऐड कर सकते हैं। इससे जो हमारा नाश्ता बनेगा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगा। दो चम्मच मैंने चावल का आटा ऐड किया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने बेसन ऐड किया। तो जो बेसन ऐड कर रही हूँ मैं बड़े चम्मच के करीब एक चम्मच ऐड करूँगी हाल फ़िलहाल। और उसके बाद हम दो, अगर आप क्वांटिटी में देखो तो चम्मच, दो छोटे चम्मच ऐड किया है और अगर बड़ा लोगे तो एक चम्मच के करीब मैंने ऐड किया है। अब बिना पानी डाले हुए हम पहले सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, क्योंकि जो हमने आलू डाला है उसमें नमी होती है। बाकी जो सब्जियां ऐड की हैं साथ में नमक ऐड किया है तो इसमें नमी अपने आप ही रहती है। तो बिना पानी डाले ही हम इसको पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अगर ज़रूरत पड़ेगी इसको मिक्स करने के लिए तो एक से दो चम्मच के करीब ही हम पानी ऐड करेंगे।
उससे पहले हमें इसमें पानी ऐड नहीं करना है। यहाँ पे दो चम्मच मैंने चावल का आटा लिया है। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो यहाँ पे हम बेसन और भी ऐड कर सकते हैं। अभी यहाँ पे मैंने एक चम्मच के करीब बेसन ऐड कर लिया था। अगर छोटी चम्मच मानो तो हमने तीन चम्मच बेसन ऐड किया है छोटी चम्मच में। अगर बड़ा मानो तो हमने, अगर बड़ी चम्मच से आप नापते हो तो वो मैंने डेढ़ चम्मच के करीब ऐड किया है। तो यहाँ पे आप सारी चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मैंने इस रेसिपी को बनाने के लिए बिल्कुल भी पानी का यूज नहीं किया है अभी तो। अगर आगे ज़रूरत पड़ेगी तो हम इसमें पानी एक से दो चम्मच के करीब पानी ऐड करेंगे, लेकिन पहले हमें सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। यहाँ पे जो भी सब्जियाँ आपके बच्चे खाते हो या फिर उनको पसंद हो, आप अपनी चॉइस के हिसाब से सब्जियों को ऐड कर सकते हैं। ये बहुत ही हेल्दी और टेस्टी बनके सिर्फ दस मिनट में ये नाश्ता तैयार हो जाता है। खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। एक बार सबको खिलाइएगा बना के, सबको ही बहुत पसंद आने वाला है। अब यहाँ पे सारी सब्जियों को आ, सब चीज़ों को ऐड करने के बाद मैंने थोड़ी सी चिली फ्लेक्स ऐड की हैं। अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाना है तो इसमें आप अपने हिसाब से मिर्ची को ऐड कर सकते हैं। सारी सब्जियों को अच्छे से ऐड कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने इसको पाँच मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया था। अब यहाँ पर मैंने नॉन स्टिक तवा रख लिया है। इसको मैंने अच्छे से ऑयल लगा लूँगी। आप इसको ऑयल में मस्टर्ड ऑयल या फिर जो भी खाने में ऑयल यूज करते हैं उसमें बना सकते हैं इस रेसिपी को। अब अच्छे से ऑयल मैंने अच्छे से तवे पर फैला लिया है और यहाँ पे तवे वो थोड़ा सा गर्म होगा तो उसमें हम डालने वाले हैं थोड़े से वाइट तिल, क्योंकि ये मेरे पास रखे थे। अगर आपके पास नहीं है तो इसके, इस रेसिपी को बिना तिल के भी बना सकते हैं। ये वैसे भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगने वाली है, क्योंकि इसमें हमने सारी ही जितनी भी सब्जियाँ तो उनको यूज किया है और बेसिक तरीके से, बहुत ही सिंपल तरीके से इस रेसिपी को हम बना रहे हैं। अब यहाँ पर वाइट तिल डालने के बाद ये अच्छे से जब पक जाएगी वाइट तिल, तो उसके बाद हम इस तरीके से चम्मच की मदद से हम तवे पर जितनी अपना रेसिपी को फैला सकते हैं उतनी ही रेसिपी को हम फैला लेंगे। ज़्यादा पतला नहीं करना है, ना ही ज़्यादा मोटा रखना है। इसको मीडियम साइज़ में इस तरीके से फैला लेना है, जिससे दोनों साइड से अच्छे से पक जाएगा। और शेप आप अपने हिसाब से किसी भी शेप में इसको रख सकते हैं। मैंने यहाँ पर छोटे-छोटे दो शेप में इसको बना लिया है। थोड़ा सा ऑयल और मैं इसमें इस तरीके से डाल दूँगी ऊपर से थोड़ा सा, और उसके बाद हम इसको कवर करके पकने के लिए छोड़ देंगे। जब ये अच्छे से एक बार नीचे से पक जाएगा तो हम अलट पलट करते हुए इसको दोनों साइड से आ, सेक लेंगे। लेकिन अभी हमने एक साइड से कवर करके रख दिया है। इसको हम एक से एक से दो मिनट तक रखेंगे और गैस की फ्लेम को हम रखेंगे लो टू मीडियम फ्लेम पे ही हमें इसको बनाना है। अब ये देखिए जब ये नीचे से अच्छे से सिक जाएगा ना तो आराम से ये उठ भी जाएगा और इस तरीके से हम पलट देंगे इसको और इस तरीके से हमें दोनों साइड से अच्छे से सेक लेना है। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, साथ ही बहुत सारी सब्जियों से अब बनाया जाता है। तो बच्चों के लंच बॉक्स या टिफ़िन बॉक्स में भी आप इसको रेसिपी को पैक करके दे सकते हैं, उनको हंड्रेड परसेंट इसको पसंद आने वाली रेसिपी है। अब दोनों साइड से हम इसको अलट पलट करते हुए अच्छे से सेक लेंगे जब तक ये अच्छे से इसमें कलर चेंज ना हो जाए और थोड़ा सा क्रिस्पी ना हो जाए। चावल का आटे का यूज किया है तो ये नाश्ता हमारा क्रिस्पी बनने वाला है। आप उसकी जगह सूजी का भी यूज कर सकते हैं। दोनों को हम अच्छे से सेक लेंगे और इस तरीके से हम एक इसको दोनों से सेकने के बाद अच्छे से एकदम कलर चेंज हो गया है देखिए, और बहुत ही अच्छे लग रहे हैं देखने में, खाने में भी इतना ही टेस्टी नाश्ता बना था। दोनों तरीके से अच्छे से सेक चुके हैं तो हम इसको अब प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से हम बाकी की अपनी रेसिपी को भी बना लेंगे। तो देखिए ये बन के तैयार है हमारी सिर्फ दो कच्चे आलू से बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। सुबह की भाग दौड़ में अगर हम बच्चे को लंच बॉक्स में कुछ हेल्दी बनाना देना चाहते हैं तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई करिएगा। हेल्दी भी रहती है, टेस्टी भी रहती है और सबको ही बहुत पसंद आने वाली है। साथ ही ये हमारे सिर्फ 10 मिनट में इस रेसिपी को हम बना के तैयार कर सकते हैं। इसको मैं टोमेटो केचप के साथ सर्व कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से ग्रीन चिली के साथ या टोमेटो केचप के साथ जैसे भी खाना चाहो खा सकते हो। वैसे भी सिंपल तरीके से खाओगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर मेरी ये वाली रेसिपी पसंद आए मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो देखिए यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको तोड़ के दिखाती हूँ, बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। ज़रूर ट्राई करिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, जब तक।